हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? स्वागत है आप सभी का way to B H U channel में। आज हम लोग देख रहे हैं PGT EDUCATION का 2016 में जो फॉर्म आया था वो 2018 में हुआ था, उसका पेपर PART-3। तो देर न करते हुए शुरू करते हैं वीडियो। PART-1 में 1 से 40 तक क्वेश्चन, PART-2 में 40 से 80 और इस पार्ट में हम लोग 80 से 120 क्वेश्चन देखेंगे। इस प्रश्न पत्र में कुल 120 क्वेश्चन थे। तो बढ़ते हैं आगे। प्रश्न संख्या 81, श्रेणी क्रमगत बुद्धि सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? तो श्रेणी क्रमगत hierarchical theory of intelligent was given by, तो ये किसने दिया है? ये दिया है बर्ट एवं वर्नर ने। और जबकि एसआई मॉडल किसने दिया है? एसआई मॉडल गिलफोर्ड ने। पियाजे ने कॉग्निटिव सिद्धांत दिया है। इस तरीके से ये जो प्रश्न है श्रेणी क्रमगत सिद्धांत यानी हायरार्किकल थ्योरी ऑफ इंटेलिजेंट जो दिया है वो दिया है आपका बर्ट एवं वर्नर ने, इसलिए इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या 82, प्रोफेसर शिव को एक नृत्य कार्यक्रम देखने तथा एक नोबेल पुरस्कार विजेता का भाषण सुनने के लिए दो टिकटें उपहार में मिली हैं। ये दोनों कार्यक्रम एक ही दिन और एक ही समय पर हो रहे हैं। वह दोनों में से किसी एक को भी खोना नहीं चाहता है। उसे निम्न में से किस प्रकार के द्वंद्व का सामना करना पड़ रहा है? तो यहाँ पर सबसे पहली बात कि ये जो दोनों है यहाँ पे कॉन-, कॉन्फ्लिक्ट जो होता है या फिर द्वंद्व, उससे संबंधित ये प्रश्न बना हुआ है। कॉन्फ्लिक्ट मुख्यतः पहले कितने प्रकार के होते हैं पहले ये देख लेते हैं हम लोग। सबसे पहला होता है इसमें उपागम या अप्रोच का मतलब होता है प्लस प्लस प्लस, और यदि परिहार है या फिर अवॉइडेंस है तो उसको माइनस के से डिनोट करते हैं। ये जो उपागम है या फिर अप्रोच है उसको प्लस इसके लिए इसलिए डिनोट करते हैं क्योंकि इसमें धनात्मक पुनर्बलन रहता है, धनात्मक कोई भी चीज़ रहती है जिसे पाने पर या जिसे प्राप्त करने पर आदमी को, व्यक्ति को खुशी महसूस होती है। जब उदाहरण के लिए उपागम का उदाहरण देखें तो इसमें ये नृत्य देखने से संबंधित और नोबेल पुरस्कार विजेता का भाषण सुनने, ये दोनों ही व्यक्ति को खुशी देंगी। जो व्यक्ति खुशी देंगी या जिससे कि व्यक्ति को आनंद प्राप्त होगा वो होगा उपागम या अप्रोच। वो क्या होगा? उपागम या अप्रोच। और जबकि जिस जिसकी प्राप्ति से व्यक्ति को नकारात्मक अनुभूति हो या दुख का अनुभव हो तो उसे परिहार या फिर अवॉइडेंस, अवॉइडेंस बोलते हैं। जो यहाँ पे परिहार लिखा है अवॉइडेंस, ये परिहार या अवॉइडेंस होता है जब उसे नकारात्मक फीलिंग हो या उसे दुख का सामना करना पड़े तो वो नकारात्मक होता है। जैसे कि किसी बच्चों को यदि किसी लड्डू खाने पर उसे लड्डू खाने या खेलने पर उसे खुशी महसूस हो रही है, आनंद उत्पन्न हो रहा है तो वहाँ पर उपागम होगा। और जबकि परिहार वहाँ पर होगा जब उसे किसी चीज़ से दुख मिले, जैसे कि किसी कार्य को करने पर उसे दंड मिलता है तो वह उसके लिए परिहार हो जाएगा। और जब उसे प्राप्त करने पर किसी व्यक्ति को कुछ प्राप्त होने पर यदि खुशी महसूस या आनंद महसूस हो रहा है तो वो उपागम हो जाएगा। तो अब प्रश्न देखते हैं कि ये प्रश्न क्या था कि प्रोफेसर सी को एक नृत्य कार्यक्रम देखने और नोबेल पुरस्कार विजेता का भाषण सुनने के लिए दो टिकट मिली हैं। अर्थात इन दोनों में ये दोनों ही प्लस प्लस है, यानी इन दोनों ही उपागम उपागम है और अप्रोच अप्रोच से लोगों को खुशी मिलती है। तो यहाँ पे दोनों ही उपागम है तो अप्रोच अप्रोच कौन सा है? तो ऑप्शन पहला सही हो गया। और यदि दोनों से दुख मिलता तब परिहार परिहार हो जाता। और एक होता है उपागम एवं परिहार, मतलब कि इसमें एक जगह उसको खुशी मिलेगी, एक तरफ दुखी। तो व्यक्ति क्या करता है, इसमें चुनने के लिए प्लस की तरफ बढ़ता है, माइनस को छोड़ देता है। और परिहार परिहार में दोनों तरफ दुखी होता है। ये थर्ड वाला जो ऑप्शन है कि इसमें परिहार परिहार लिखा है, तो इसमें दोनों तरफ ही दुख ही दुख मिलता है। जैसे एक आगे कुआँ और पीछे खाई वाली कहावत हो गई। और एक चौथे में है कि परिहार एक माइनस है एक प्लस है, तो व्यक्ति इधर प्लस की तरफ बढ़ेगा, उपागम की तरफ बढ़ेगा। लेकिन यहाँ पे जो प्रश्न दिया है उसके अनुसार दोनों तरफ प्लस प्लस है, तो इसलिए ऑप्शन इसका बी हो जाएगा। और जब जब दोनों तरफ कुआँ एवं खाई होता है तो यहाँ पे परिहार परिहार दोनों होता है। और यहाँ पे दोनों हाथ में लड्डू की उक्ति यहाँ पे सटीक बैठती है। यहाँ पे एक कुआँ और एक खाई की तरफ ये सी वाले में युक्ति सटीक बैठती है। अगला प्रश्न है 83 कि अनुवांशिकता किसे प्रभावित करती है? तो अनुवांशिकता हमारी एप्टीट्यूड जो है उसको प्रभावित करती है। जैसे कि जो माता पिता को पसंद है अधिकांश बच्चों को भी कुछ कुछ मतलब थर्ड सेवेंटी परसेंट पाया गया कि उन लोगों में वैसा एप्टीट्यूड आ जा आ ही जाता है, तो इसलिए इसका सी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति बिना यह जाने कि उसके व्यक्तित्व का परीक्षण किया जा रहा है निसंकोच आत्माभिव्यक्ति करता है, यह निम्न में से किसके माध्यम से संभव है? तो इसमें प्रोजेक्टिव टेक्निक ही यूज हो सकता है कि उसे पता भी ना चले और वो अपने व्यक्तित्व को अभिव्यक्त भी कर दे। जैसे कि स्टोरी टेलिंग या कार्ड्स को दिखाने के बाद पूछा जाता है आपको क्या दिखाई दे रहा है या इससे संबंधित कहानी बताइए, तो उसमें क्या होता है बच्चा अपना जितना भी मतलब अंतःमन में बातें चल रही होती हैं वो उसको अभिव्यक्त बना कर देता है। और उसमें जो हीरो होता है वो व्यक्ति का खुद जो बता रहा है उसका व्यक्तित्व तो खुद वो होता है, जो उसका हीरो उससे संबंधित होता है। तो इसलिए ये इसमें सबसे ज़्यादा उपयुक्त होता है प्रक्षेपण तकनीक।
निम्न में से किसमें अंतर्दृष्टि अधिगम है? Which of the following had the insight learning? तो इसका उत्तर हो जाएगा कोहलर मंकी। जो कोहलर चिंपैंजी था वो इनसाइट लर्निंग से संबंधित होता है। इसमें अचानक से किसी भी जो आ, हमारे सिद्धांत होते हैं जो कि प्राप्त हो जाता है उसका समस्या का समाधान वो अचानक से हो जाता है और ये गेस्टाल्ट पे आधारित होता है। ये आपका सी से संबंधित है। जबकि पावलोव जो थे उन्होंने शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत दिया था जिसमें कि डॉग था, मतलब कुत्ते पे आधारित था। स्किनर जो थे, स्किनर ने अपने कबूतर पे प्रयोग किया था। और फिर उसके बाद कोहलर जो था ये आपका गेस्टाल्ट थ्योरी पर आधारित है। और इसके बाद है वॉटसन, ये वॉटसन ने एक बच्चे पे सिद्धांत मतलब अधिगम का जो टेस्ट किया था, जिस पे परीक्षण किया था, वो बच्चे पे किया था। तो इस तरीके से इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा कोहलर का मंकी या कोहलर चिंपांजी। अगला प्रश्न है 86, पियाजे के अनुसार परिकल्पना युक्त तर्क की भावना हाइपोथेटिकल रीजनिंग बच्चों में निम्न में से कौन सी स्थिति उत्पन्न हो जाती में उत्पन्न हो जाती है? तो ये जी जो दिया है कि पियाजे का consequent hypothetical reasoning of upper among children during, तो ये जो बच्चे में फॉर्मल ऑपरेशन के टाइम में ये आ जाता है। बच्चों में हाइपोथेटिकल मतलब वो कोई भी चीज़ तर्क रूप से, तर्कपूर्ण रूप से सोचने के बाद कब करता है, जब वो सबसे लास्ट स्टेज जो चौथा वाला होता है औपचारिक कार्यवाही फॉर्मल ऑपरेशंस में, तो ये इसमें होता है। तो इसलिए इसका आंसर बी सही हो जाएगा कि हाइपो परिकल्पना युक्त तर्की भावना हाइपोथेटिकल रीजनिंग बच्चों में फॉर्मल ऑपरेशन औपचारिक कार्यवाही के दौरान उत्पन्न हो जाती है। अगला प्रश्न है 87, विश्वसनीयता रिलायबिलिटी सहयोगी तत्व कोफिशिएंट तत्वों का मूल्य निम्न में से कौन सा है? तो ये विश्वसनीयता या फिर जब कहाँ पे सहयोगात्मक फीलिंग कहाँ पे आ जाएगी, जब आप सदैव फीलिंग हो तो मतलब सदैव सकारात्मक सोचे, तो ये इट्स ऑलवेज पॉजिटिव, यह ऑप्शन पहला इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है नैदानिक परीक्षण निम्न में निम्न उद्देश्य के लिए किया जाता है। तो निदान का मतलब क्या होता है, डायग्नोस्टिक, मतलब कि डायग्नोस्टिक का मतलब इसको डायग्नोस्टिक टेस्ट बोलते हैं। और डायग्नोसिस आप जानते हैं कि हॉस्पिटल में जो डायग्नोस किया जाता है तो उसमें क्या किया जाता है कि क्या क्या आपको बीमारी है, क्या क्या चीज़ें हैं, तो उसका जांच किया जाता है। तो अब जो ऐसे ही हमारे इसमें मेंटली प्रॉब्लम में से संबंधित है तो या फिर व्यक्ति की समस्याओं से संबंधित है, तो वहाँ पे बच्चों की या व्यक्ति की जो समस्या है उसकी पहचान करना, मतलब प्रॉब्लम क्या है उसकी पहचान करना, आपका पहचान करने के लिए टेस्ट लगाया जाता है, उसको नैदानिक परीक्षण कहते हैं।
अगला प्रश्न है 89, बौद्ध धर्म में शिक्षा आरंभ करने के संस्कार को कहा जाता है। तो बौद्ध धर्म में शिक्षा आरंभ करने के संस्कार को पबज्जा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पबज्जा। अगला प्रश्न है नब्बे, विद्यालय के ये प्रश्न आपका 47 जो अभी आए 47 का था पीजीटी के एग्जाम आयोग की तरफ से 47 का, उसमें भी ये प्रश्न आया हुआ है। इसके अलावा ये M N education, B M A, M Ed और फिर बी ए इन एजुकेशन, सब जगह ये मतलब प्रश्न आया हुआ है ये पबज्जा वाला। तो ये अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्न है और रिपीट होने की भी आशंका है, तो इसको ध्यान से याद कर ले। पबज्जा बौद्ध धर्म की शिक्षा आरंभ करने के संस्कार को कहा जाता है। अगला प्रश्न है नब्बे, विद्यालय समाज का लघु रूप है, किसने कहा था? तो ये बोला है जॉन डीवी जी ने कहा है कि विद्यालय समाज का लघु रूप है, तो ये डी ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न 91, निम्नलिखित में से किस संस्था का शिक्षा पर सर्वाधिक नियंत्रण होता है? तो ये यहाँ पर सबसे ज़्यादा नियंत्रण राज्य का होता है, क्योंकि सारे जो एग्जीक्यूट करते हैं, मतलब जितने भी एग्जीक्यूट किए जाते हैं आपके पॉलिसीज वगैरह या वो सब राज्य द्वारा है एग्जीक्यूट किए जाते हैं। और जब आप पढ़ते हैं सोशियोलॉजी में एक चैप्टर है कि राज्य और देश, तो इसमें से कौन बड़ा माना जाता है? तो आप थ्योरेटिकल ऐसे जनमानस में समझेंगे कि देश बड़ा है, लेकिन थ्योरेटिकल रूप से आप पढ़ेंगे तो उसमें आंसर में दिया हुआ कि राज्य बड़ा है। तो ये आप पूछेंगे कि राज्य कैसे बड़ा हो जाएगा, तो आप देखते हैं कि हमारा शरीर, मान लीजिए कि हमारा शरीर एक देश है, मान लीजिए किसी व्यक्ति का बॉडी जो है वो देश है, और देश में बहुत सारे सेल जो राज्य हमारा शरीर है वो विभिन्न कोशिकाओं से बना है, छोटी-छोटी कोशिकाओं से बना हुआ है। तो यदि कोशिकाएं ही नहीं होंगी तो हमारे शरीर का स्ट्रक्चर या हमारा शरीर ही नहीं बनेगा। तो इसलिए ऐसे ही राज्य है, राज्य एक मतलब राज्य छोटी-छोटी कोशिकाएं हैं और देश एक पूरा शरीर है। तो इसलिए किसी भी राज्य का निर्माण, किसी भी देश का निर्माण उसके छोटे-छोटे जो राज्य हैं उनसे मिलकर बना होता है, इसलिए राज्य सबसे बड़ा होता है। और इसी प्रकार किसी भी संस्था का शिक्षा पर नियंत्रण जो सर्वाधिक होगा वो राज्य का होगा, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है 92, सामाजिक दक्षता सोशल एफिशिएंसी का शैक्षिक उद्देश्य के रूप में प्रत्यय किसने दिया है? तो ये जॉन डीवी ने दिया है। ये अभी 47 वाले में ये भी प्रश्न आया हुआ था, पर घुमा के आया क्या था कि सामाजिक दक्षता का किसने दिया कॉन्सेप्ट, तो ये डीवी ने दिया है। ये अत्यंत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है।
अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं 93, अभिक्रमित अनुदेशन का सिद्धांत किस सिद्धांत पर आधारित है? तो अभिक्रमित जो प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन है ये आपका आधारित है क्रिया प्रसूत अनुबंधन पर, क्रिया क्रिया प्रसूत ऑपरेंट कंडीशनिंग पे। ये दिया है आपका स्किनर ने। इसमें भी इसके तीन प्रकार हो जाते हैं। अभिक्रमित अनुदेशन के तीन प्रकार हैं, एक है लीनियर या फिर रेखीय, रेखीय, फिर उसके बाद ये दिया है आपका स्किनर ने, किसने दिया है? स्किनर ने। और दूसरा है मैथमेटिक शाखीय, तो शाखीय वाला दी, शाखीय जो दिया है, शाखीय दूसरा वाला जो टाइप है वो शाखीय है। और शाखीय को किसने दिया है? ये आपका नॉर्मन ए क्राउडर ने दिया है, क्राउडर ने दिया है। प्रश्न पूछता है कि आपसे कि शाखीय अभिक्रमित अनुदेशन किसने दिया है, तो ये आपका दिया है क्राउडर ने। और तीसरा प्रकार है मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स जो होता है ये दिया है आपका, मैथमेटिक्स किसने दिया है आपका? ये दिया है आपका गिलबर्ट ने। किसने दिया है? गिलबर्ट ने। इस प्रकार से अभिक्रमित अनुदेशन के तीन प्रकार हो गए। पहला था रेखीय, रेखीय दिया स्किनर ने। और ये जो है बाह्य, उसमें बाह्य नियंत्रण होता है। इसकी एक विशेषता है कि जो नियंत्रण करता होता है इस अभिक्रमित अनुदेशन के, वो बाह्य निर्देशन होता है। इसलिए नियंत्रण बाह्य निर्देशन होता है क्योंकि इसमें बच्चा अपने अनुसार नहीं बढ़ता है, वो क्रम से एक सीधे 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 में बढ़ता जाता है। और दूसरा होता है जो वो साखी वाला, उसमें क्या होता है कि ये क्राउडर ने दिया है। क्राउडर क्या बोलते हैं कि ये अपने बच्चा अपने से एक दूसरे पे जा सकता है। जैसे चार स्टेम होते हैं तो एक किसी प्रश्न में चार स्टेम हैं, किसी भी प्रश्न में चार स्टेम होते हैं, तो यदि वो गलत करता है तो उस गलत मतलब गलत चुना तो उसके आंसर पे जाएगा कि क्यों गलत है, तो वो अपने अनुसार अपनी क्षमता के अनुसार चारों स्टेप पे जाता है, फिर आगे बढ़ता है। तो इसलिए ब्रांचिंग वाला अंतः नियंत्रण होता है, मतलब आंतरिक नियंत्रण होता है। और तीसरा है मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स ये दिया है आपका गिलबर्ट ने दिया था, और गिलबर्ट ये रे, रे, मतलब उल्टे चलता है, मतलब कि इधर से प्रश्न यहाँ कोने से ऐसे ऐसे बढ़ता जाता है, तो इस तरीके से ये पश्चिमगामी होता है। अगला ये जो इसलिए इसका जो क्वेश्चन था अभिक्रमित अनुदेशन का सिद्धांत किस पर आधारित है, तो ये क्रिया प्रसिद्ध पर आधारित था। अगला क्वेश्चन है नाइन्टी फोर, स्वगति से सीखना। स्वगति से सीखना एक विशेष लक्षण है, तो ये किसने दिया है? ये अभिक्रमित अनुदेशन पर आधारित होता है।
ये एक विशेषता स्वगति से सीखना और आवश्यकता अनुसार सीखना, विद्यार्थी केंद्रित होना, ये सब चीज़ें अभिक्रमित अनुदेशन का होता है। अगला प्रश्न है कि 95 एक अध्यापक विद्यार्थियों के डैश का मापन करने के लिए विषय आत्मबोधन परीक्षण टेट थीमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट प्रशासित करता है। तो ये जो है व्यक्तित्व परीक्षण से संबंधित है। ये किससे संबंधित है? व्यक्तित्व परीक्षण से। अगला प्रश्न है कि एक मानकीकृत परीक्षण की दो विशेषताएं हैं। क्या है एक मानकीकृत की सबसे बड़ी विशेषता है कि विश्वसनीयता और वैधता, इस रिलायबिलिटी एंड वैलिडिटी। इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न 97, किसी क्षेत्र में सुधार के लिए ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड शुरू किया गया था। तो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड जो था वो प्राथमिक शिक्षा से संबंधित था। इससे संबंधित एक और प्रश्न आता है कि ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड के अनुसार किसी विद्यालय में कम से कम कितनी कक्षाएँ होनी चाहिए? तो ये दो कक्षाएँ होनी चाहिए ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड के अनुसार। तो और ये किससे संबंधित है? ये प्राथमिक शिक्षा से संबंधित है। अब माध्यमिक शिक्षा से क्या संबंधित है जो अभी आई है? तो आई है क्या? रमसा, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, रमसा आई है। उच्च से क्या संबंधित है? तो इससे संबंधित है रूसा, राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान। ये ध्यान याद कर लीजिएगा, ये प्रश्न मतलब फुल फॉर्म भी पूछता है कि राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान और रूसा राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान। और ये पूछ देगा कि ये रमसा किससे संबंधित है, तो ये माध्यमिक से संबंधित है। रूसा किससे संबंधित है, तो ये उच्च शिक्षा से संबंधित है। और ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड किससे संबंधित है, तो वो आपकी प्राथमिक शिक्षा से संबंधित है। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन अन्य तीन समूह के, के समूह से भिन्न है? तो ये जो है शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत, क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत और ट्रायल एंड एरर, ये अधिगम के सिद्धांत है। और ये क्षेत्र का सिद्धांत ये अलग सिद्धांत है। तो इसलिए ये क्षेत्र का सिद्धांत कुर्ट लेविन ने जो दिया है फील्ड थ्योरी, ये अलग है। और जबकि ये तीनों अनुबंधन और क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत पावलोव का हो गया और प्रयास, प्रयास त्रुटि थॉर्नडाइक का हो गया, क्रिया प्रसूत ऑपरेंट कंडीशनिंग स्किनर का हो गया। ये तीनों अलग हैं, जबकि फील्ड थ्योरी कुर्ट लेविन की अलग थ्योरी है। अगला प्रश्न है कि कोहलबर्ग द्वारा नैतिक विकास की कितनी अवस्थाएँ बताई गई हैं? तो कोहलबर्ग ने नैतिक विकास की छह अवस्थाएँ बताई हैं। अगला सौवां प्रश्न, सहसंबंध गुणांक का मान रहता है। तो हम लोग जानते हैं कि सहसंबंध का गुणांक माइनस वन से प्लस वन के मध्य होता है।
प्रश्न संख्या 101 वर्धा शिक्षा सम्मेलन हुआ था तो ये उन्नीस में हुआ है। ये वर्धा शिक्षा सम्मेलन को ही बेसिक शिक्षा या नई तालीम भी कहते हैं। इसे गांधी जी ने दिया था।
निम्न में से किस आवश्यकता को मास्लो ने नहीं सुझाया था? तो उन्होंने जो हायरार्की दी थी उसमें सेफ्टी भी था, शारीरिक फिजियोलॉजिकल भी था, आत्मसम्मान था, लेकिन सेल्फ एक्सप्रेशन कहीं नहीं था। जो हायरार्की थी तो उसमें सेल्फ एक्सप्रेशन नहीं था, इसलिए ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है 103, बालिकाओं की शिक्षा के संबंध में गठित प्रथम समिति निम्नलिखित में से कौन सी थी? तो ये हंसा मेहता समिति जो थी वो महिलाओं की, बालिकाओं की शिक्षा से संबंधित प्रथम गठित समिति थी। अगला प्रश्न है ten plus two plus three की संरचना की स्थापना का सुझाव दिया था किसने? तो ये ten plus two plus three Kothari शिक्षा आयोग या भारतीय शिक्षा आयोग या ये sixty four to sixty six के अंतर्गत दिया गया है। Ten plus two plus three की सुझाव दिया है। इसमें दो क्वेश्चन बनते हैं कि देखिए ten plus two plus three की सुझाव किसने दिया, तब कोठारी कमीशन ने दिया है, लेकिन यदि इसको एग्जीक्यूट किसने किया है, मतलब इसे अप, उसमें सुझाव को अमल किसने कर दिया है, तो ये आपका N P E nineteen sixty eight वाला जो आएगा नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, तो ये उसके अंतर्गत आएगा। 1968 में इसको यूज कर लिया गया है, मतलब इसको एक रूप दे दिया गया और इसमें सुझाव जो दिया है, सिर्फ इंस्ट्रक्शन दिया है जो, तो वो कोठारी कमीशन ने दिया है। अगला प्रश्न है 105, शिक्षा में अवरोधन का अर्थ है। तो अवरोधन का अर्थ ये है कि वो छात्रों द्वारा निर्धारित समय में पाठ्यक्रम को पूरा करने में असफलता प्राप्त करना अवरोधन कहलाता है। जैसे कि एक लड़का जो है वो एक ही कक्षा में बार-बार फेल होता है, मीन्स कि वो एक ही कक्षा को पास नहीं कर पा रहा है, तो वो उसका अवरोधन हुआ। और अपव्यय क्या होता है कि वो बीच में ही एजुकेशन, जैसे कि हमने एक साल का कोर्स है तो हमने छः महीने या आठ महीने या नौ महीने तक पढ़ाई की और छोड़ के भाग गए, वो बीच में ड्रॉप कर दिया, तो वो अपव्यय कहलाएगा। वो जो छः नौ महीने पढ़ा वो उसका अपव्यय हुआ, समय, धन, श्रम सब चीज़ों का। और अवरोधन का क्या होता है, एक ही क्लास में रुके रहना, अवरोध किसी कारण से रुक जाना, तो इस तरीके से इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा।
प्रश्न संख्या 106, निम्न नीचे दिए गई परिस्थितियों में कौन सी सीखने की प्रक्रिया की सफलता के लिए सबसे आवश्यक अधिक आवश्यक है? तो ऑप्शन है इसमें अवधान, अभ्यास, उच्च बौद्धिक स्तर। तो अवधान भी देते हैं, अभ्यास भी करते हैं, लेकिन उच्च बौद्धिक स्तर भी है, लेकिन जब तक व्यक्ति में अभिप्रेरणा नहीं है, मतलब मोटिवेशनल लेवल नहीं है, तब तक वो नहीं पढ़ेगा। उदाहरण के लिए लोग कहते हैं कि आप घोड़े को नदी के पास खींच के तो ले जा सकते हैं, लेकिन आप उसे पानी नहीं पिला सकते। इसी तरह मनुष्य में आप हज़ार सुख सुविधाएँ दे दीजिए, सारे चीज़ें ला दीजिए, लेकिन यदि उसे में मोटिवेशनल लेवल एकदम लो है तो वो कभी आगे नहीं पढ़ेगा। उसके अलावा किसी व्यक्ति के पास यदि भौतिक संसाधन नहीं है, लेकिन मोटिवेशन है कि हमें पढ़ना है, हमें पढ़ना है, तो वो किसी भी परिस्थितियों में पढ़ लेगा। तो इसलिए इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है 107, प्रकृतिवाद किस प्रकार के अनुशासन का समर्थन करता है? तो प्रकृतिवाद कहता है कि बच्चे को छोड़ दो, स्वतंत्र छोड़ दो, वो उसे प्रकृति ही दंड देगी, सिखाएगी। ये रूसो ने, ने कहा है, इसलिए उन्होंने निषेधात्मक शिक्षा देने की बात कही। उन्होंने बता, वो बोलते थे कि गल बच्चे को निषेधात्मक मतलब जो क्यों गलत है वो आंसर बताओ, एक क्यों गलत है वो बताओ, सही मत बताओ। और इन्होंने ही मुक्त्यात्मक बोलते हैं बच्चों को जो जैसे सीखना चाहता है उसे छोड़ दो, प्रकृति सिखाएगी। तो उन्होंने अनुशासन की जो बात की थी वो मुक्त्यात्मक मतलब फ्री ही मतलब छोड़ देने की बात कही, तो ये इसलिए ऑप्शन सी सही हो गया। अगला प्रश्न है 108, अधिगम का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ है। तो अधिगम का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ जो है वो है व्यवहार का परिमार्जन, कि व्यवहार का परिमार्जन जिससे हो, मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर ही आपकी लर्निंग है। अगला प्रश्न है, आप लेकिन आप पढ़ते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं, लेकिन आपके व्यवहार में कोई परिवर्तन ही नहीं आ रहा, तो वो अधिगम नहीं हुई। अगला प्रश्न है 109 कि भारतीय संविधान में भारतीय संविधान में मूल अधिकार को मूल रूप से जोड़ा गया था। तो मूल अधिकार के रूप में जोड़ा गया था, तो ये आपका जोड़ा गया है 21 का ए में। भारतीय संविधान में मूल अधिकार को मूल अधिकार के रूप में जोड़ा गया था, किस रूप में जोड़ा गया था? 21 के ए में इसको जोड़ा गया था कि वो एजुकेशन प्रदान करेगी, हमारी छः से चौदह वर्ष के बालकों को शिक्षा जो है फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन प्रदान करेगी और ये राज्य का दायित्व होगा। तो ये इक्कीस का ए में इसको जोड़ा गया था।
और ये पैंतालीस में पहले से थी, लेकिन इसको पहले थी कि वो दस वर्ष के भीतर छः से चौदह वर्ष के बालकों को शिक्षा प्रदान करने की बात कही थी, उत्तरदायित्व होगा। और इसमें राइट बना दिया कि छः से चौदह वर्ष के बालकों को अनिवार्य निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने का दायित्व राज्य को होगा। तो ये चीज़ आपका इक्कीस के ए में बना दिया था, मतलब इसे फंडामेंटल राइट में ला दिया था। और जो धारा पैंतालीस में था कि वो राज्य दस वर्ष के भीतर में उन लोगों की शिक्षा की व्यवस्था करने का प्रयास करेगा, मतलब करेगा ये था, लेकिन दस वर्ष में नहीं पूरा हुआ तो इक्कीस के ए में इसको मूल अधिकार बना दिया गया। अगला प्रश्न है 110 गो, गोखले बिल संबंधित है। तो गोखले बिल जो है शिक्षा से संबंधित है और ये 1909 के लगभग ही, मतलब 1900 में ही, 1909 के लगभग ही ये गोखले बिल आया था। इन्होंने ये पास नहीं हो पाया था। इन्होंने बोला कि फ्री एंड कंपलसरी, जो फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन देने की बात कही थी प्राथमिक शिक्षा स्तर पर, ये गोखले जी ने कही थी। उसी समय पारित करने के लिए प्रयास किया था, लेकिन ये पारित नहीं हो पाई थी उस समय। अगला प्रश्न है कि 111 में कि बुनियादी शिक्षा अथवा नई तालीम की मुख्य विशेषता है। तो बुनियादी शिक्षा जो नई तालीम है, अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि वर्धा शिक्षा जो थी वही बुनियादी शिक्षा या नई तालीम के नाम से जानी जाती है। ये उन्नीस सौ सैंतीस में आई थी और इसकी ये जो थी, ये था स्वावलंबन की भावना विकसित करना इसका मुख्य उद्देश्य था या मुख्य विशेषता था कि to develop a spirit of self reliance. तो ये ऑप्शन सी इसका सही था। अगला है 112, निम्नलिखित में से आ, कौन थर्स्टन के सिद्धांत में प्रथम मानसिक योग्यता तत्व नहीं है? तो थर्स्टन ने जो दिया था वो उसमें सिद्धांत में आपका था कि सांख्यिकी न्यूमेरिकल एबिलिटी थी, मेमोरी थी, वर्बल एबिलिटी थी, लेकिन इसमें मैकेनिकल कहीं पे यांत्रिक योग्यता नहीं थी, जिसमें हम लोगों इसमें था जिसमें कि वाव राम नपी शराब, इसका एक शॉर्ट फॉर्म था कि वर्ड डब्ल्यू से वर्ड फ्लुएंसी, एम से मेमोरी, एन से न्यूमेरिकल और फिर एस से स्पेसिफिक योग्यता, ये इनसे संबंधित था। सात थे कि आठ थे, ये इससे संबंधित था और लेकिन इसमें मैकेनिकल एबिलिटी नहीं था, इसलिए इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्न में से सीखने का नियम कौन सा है? तो ये तत्परता का नियम, अभ्यास का और प्रभाव का, ये तीनों ही संबंधित था, आ, सीखने के नियम है, तो इसलिए ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है एक सौ चौदह,
निम्न में से कौन सी संस्था ने सूझबूझ द्वारा अधिगम पर जोर दिया था? तो ये सूझबूझ इनसाइट थ्योरी की बात किसने दी थी? ये कोहलर चिंपैंजी वाले में दिया गया था और ये गेस्टाल्टवादियों के द्वारा दिया गया था। ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न एक सौ पंद्रह, मनोवैज्ञानिक परीक्षण होने चाहिए, क्या होने चाहिए? तो ये विश्वसनीय और वैध होने चाहिए। अगला प्रश्न 114, संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के प्रतिपादक है, तो ये पियाजे जी हैं संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के। अगला क्वेश्चन है कि अरविंद आश्रम कहाँ स्थित है? तो ये पांडिचेरी में स्थित है। ये अरविंदो ने दिया था, एरोविलो इसको बोला जाता है, एरोविलो, और ये पांडिचेरी में संबंधित है। अरविंद जो थे अरविंद, श्री अरविंद थे, उन्होंने समग्र शिक्षा पर बात कही थी, इंटीग्रेटेड एजुकेशन देने की बात कही थी। और, और इन्होंने बच्चे की खुद की प्रकृति जो होगी उसके अनुसार शिक्षण देने की बात कही थी। और वही इस अरविंद आश्रम की सबसे बड़ी विशेषता यहाँ पे परीक्षाएँ नहीं होती हैं, किसी लेवल तक परीक्षा नहीं होती है और योग शिक्षा पर ज़्यादा ये लोग महत्व देते हैं। अगला प्रश्न है 118, रविन्द्रनाथ टैगोर के शांति निकेतन स्कूल ने किस सिद्धांत का समर्थन किया है? तो ये प्रकृतिवाद पर आधारित है और क्योंकि रविन्द्रनाथ टैगोर के जो विश्वविद्यालय हैं इसमें पेड़ों वगैरह के नीचे शिक्षा देने की बात कही जाती है। और भारत में सबसे ज़्यादा यदि रूसों के बाद यदि इंडियन कोई प्रकृतिवादी की बात की जाती है तो रविन्द्रनाथ टैगोर इसके लिए फेमस हैं। इन्होंने जो विश्वविद्यालय की स्थापना, स्कूल की स्थापना की थी तो उसका नाम शांति निकेतन था, जो अभी हाल में विश्व भारती, किस नाम से, विश्व भारती के नाम से जाना जाता है। और इन्होंने राष्ट्रवाद वाद को देश की विकास में बाधक माना है। इन्होंने वसुधैव कुटुंबकम, जो वसुधैव कुटुंबकम नीति है उसका पालन किया था कि ये हमारी पूरी ही जो विश्व है, पूरी समाज है, विश्व है, वो ही पूरा एक कुटुंब के समान है। तो इस तरीके से इन्होंने प्रकृतिवाद को बढ़ावा दिया था। अगला प्रश्न है 119 की गुरुकुल काल में निम्नलिखित में से कौन सा उपाय गम सबसे कम प्रयोग होता है? तो, तो वहाँ पे एक्सपेरिमेशन जो है प्रयोग कार्य ये नहीं करा जाते थे, लेक्चर दिया जाता था, डिस्कशन किया जाता था और रिसाइटेशन या सस्वर पाठ किया जाता था, लेकिन वहाँ पे कभी एक्सपेरिमेंट जो होते थे वो नहीं दिए जाते थे, इसलिए इसका ऑप्शन बी सही हो। सामाजिक परिवर्तन का वृहत अवरोधक है, तो सामाजिक परिवर्तन में सबसे ज़्यादा जो अवरोधक के रूप में आता है वो धर्म होता है, तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है मनोवैज्ञानिक चिंतन विचार के आधार पर बेमेल कीजिए। तो यहाँ पे स्किनर, हल और पावलोव ये तीनों ही स्टिमुलस और रिस्पॉन्स पर आधारित तो बातें करते हैं, लेकिन यहाँ पे बंडूरा ऐसे हैं जो कि सोशल लर्निंग की बात करते हैं, तो इसलिए इस, ये डी अलग हो जाता है बंडूरा। अगला प्रश्न है कि एक्स वाई दो चरों के बीच महत्वपूर्ण सहसंबंध दर्शाता है, तो यहाँ पे एक्स वाई के साथ साथ परिवर्तन ही महत्वपूर्ण सहसंबंध दिखाता है। यहाँ पर एक्स वाई यदि एक एक्स भी बढ़ता है और वाई भी उसी अनुसार बढ़ता है तो यहाँ पे पॉजिटिव कोरिलेशन को दर्शाता है, इसीलिए इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है एक सौ तेईसवां, बच्चों का घर शब्द का संबंध है, तो ये आपका मैडम मॉन्टेसरी से संबंधित है, चिल्ड्रेन हाउस वर्ड, तो इसलिए इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, सी सही हो जाएगा मैडम मॉन्टेसरी से। अगला प्रश्न है कि किडर, किंडरगार्टन शब्द किस व्यक्ति के नाम से संबंधित है, तो किंडरगार्टन जो है वो फ्रोबेल से संबंधित है। हम लोग के यहाँ पे पढ़ते हैं ना L K G U K जी, तो के जी का फुल फॉर्म ही होता है kindergarten, lower kindergarten, upper kindergarten. ये वर्ड किसने दिया है, तो ये फ्रोबेल ने दिया है किंडरगार्टन वर्ड। अगला प्रश्न है एक सौ पच्चीसवां और अंतिम कि प्रयोजनवाद के अनुसार अनुशासन, अनुशासन होना चाहिए। According to the pragmatism discipline should be, तो क्या होनी चाहिए इसमें, सेल्फ डिसिप्लिन होना चाहिए प्रयोजन के वाद के अनुसार। और ये इसके प्रबल प्रणेता कौन है, जॉन डीवी इसके प्रबल प्रणेता है। तो, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।